चटपटा और लंच बॉक्स रेसिपी इसे आप बना करके लंच बॉक्स में दे सकती हैं बिना सब्ज़ी के, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। इसको बनाने के लिए एक कप मूंग दाल लेंगे, उसे अच्छे से धोकर साफ़ करके दो पानी डाल देंगे। इसे दो तीन बॉयल आने तक पकाएंगे। जब ये लगे कि इस तरह से पक गई है, ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा कच्चा ही रखेंगे एक करनी और इसे पकाकर छान लेंगे। छान के जब पानी पूरी इसकी गर जाए तब तक उसे छोड़ देंगे। इधर मस्टर्ड ऑयल गर्म करेंगे, उसमें पंद्रह से बीस कली लहसुन, जितना तीखा रखना उसके हिसाब से लाल मिर्च और दो तीन लौंग डाल करके छना हुआ मूंग दाल डालेंगे और इसे पाँच से सात मिनट तक भूनेंगे जब तक इसकी पूरी पानी सूख ना जाए और इसमें से सोंधी सोंधी खुशबू ना आने लगे। उसमें हल्दी पाउडर डालेंगे आधी छोटी चम्मच, भुना कुटा जीरा आधी छोटी चम्मच, आमचूर पाउडर एक छोटी चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, चीनी एक चुटकी डाल के इसे अच्छे तरह से भून लेंगे। मसाला पूरा अच्छे से मिल जाए। इसे मिक्सी जार में रख देंगे, ठंडा करके इसे पीस लेंगे, बिना पानी के ही इसे पीसना है। बिल्कुल इस तरह से फाइन पाउडर हो जाती है। पिस जाए तो इसमें धनिया पत्ती बारीक काट के डाल देंगे और गेहूं के आटे की रोटी लेंगे। एक रोटी ऐसे बेल लेंगे, उसके ऊपर ये मूंग दाल का पूरा पिसा हुआ रख देंगे, उसके ऊपर से एक रोटी और बेला हुआ रखेंगे। बिल्कुल पतला पतला रोटी बेलेंगे, लोइया बिल्कुल छोटी लेंगे ताकि रोटी पतली बने और करारी बने। इस तरह से बेल करके धीमे धीमे आंच पर इसे सेक लेंगे उलट पुलट करके। दोनों तरफ आप घी या रिफाइंड तेल जो भी लगाना चाहती हैं वो लगा लीजिए और उलट पुलट करके अच्छे से इसे सेक लीजिए गोल्डन ब्राउन होने तक। जब ये सिक जाए तो आसानी से ये निकल जाती है। देखिए इस तरह से तो रोटी बिल्कुल करारी बनती है। आप इसे लंच बॉक्स में बना कर दीजिए, बच्चों बच्चों को दीजिए, बहुत ही पसंद आएगी।